Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen. दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है mango cake. इसे मैं बनाऊंगी विदाउट ओवन। मैंगो सीजन में भी है और mango cake बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। बहुत ही इजी तरीका बताऊंगी आप लोगों को, जिससे आपको इस रेसिपी को बनाने में कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं आए। और कुछ भी डाउट हो तो मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और ये देखिए, केक कितनी मॉइस्ट है और सॉफ्ट है। आप देख सकते हैं, केक की टेक्सचर देख लीजिए दोस्तों। ये केक एक बार घर पे आप बनाएंगे, बार-बार बनाना चाहेंगे। और मैं सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ केक की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को पूरा देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। mango cake बनाने के लिए हमें चाहिए एक बड़ी साइज़ की पकी हुई आम। बड़ी साइज़ की आम नहीं है तो मीडियम साइज़ के दो ले सकते हैं। आम को हम छील करके काट लेंगे, यानी कि इसका पल्प हम निकाल कर ले लेंगे कटोरी में। अब हम इसको एक मिक्सचर जार में ले लेंगे और पीस करके इसका प्यूरी बना लेंगे। तो एक चिकना सा प्यूरी हमें चाहिए इसका। ये देखिए प्यूरी रेडी हो चुका है। चलिए आगे की प्रोसेस करते हैं। अब हम एक पैन ले लेंगे, इसमें डालेंगे रेडी किया हुआ आम रस, साथ में एक तिहाई कप चीनी। फ्लेम को स्लो पे रखें, लगातार चलाते हुए इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे ट्रांसपेरेंट लुक आने तक पकाएंगे। चीनी की क्वांटिटी डिपेंड करता है आम की मिठास के ऊपर। आम अगर कम मीठा है तो चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। ये आम बहुत मीठी है, इसलिए मैंने एक तिहाई कप लिया है। और ज़रूरत नहीं कि आपको पिसी हुई चीनी लेना है, आप नॉर्मल चीनी ले सकते हैं। साथ में डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच विनेगर, क्योंकि ये जो आम रस मैं बना रही हूँ, यानी कि जो mango glaze बना रही हूँ, इसकी हाफ क्वान्टिटी में गार्निशिंग के लिए यूज़ करूँगी। तो विनेगर डालने से इसकी टेक्सचर बहुत अच्छी रहेगी। और अभी आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर जो है ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब हम फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे। अभी जो हमारा आम रस रेडी हुआ है, इसमें से हाफ क्वांटिटी हम एक कटोरी में ले लेंगे केक में यूज़ करने के लिए। ये कटोरी वाला जो आम रस है इसको ठंडा होने के लिए रख दे, क्योंकि ठंडा होने के बाद हम केक में यूज़ करेंगे। और जो पैन में आमरस बच गई है इसमें एक बड़ी चम्मच Butter डालेंगे, क्योंकि हम इसको गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे, तो इसमें थोड़ी सी शाइन आ जाए, इसीलिए मैं Butter डाल रही हूँ। Butter को मेल्ट होने के लिए लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे। अगर इसकी टेक्सचर बहुत ज़्यादा थिक लग रही है तो थोड़ी सी दूध या पानी डाल दे, एक से दो बड़े चम्मच जितना। और ये हमारा mango glaze बन करके तैयार हो गया है। ये देखिए, केक को बेक करने के लिए हमें एक टिन चाहिए। मैंने यहाँ पे एक राउंड शेप का टिन लिया है। ये हाफ किलो केक के लिए आता है। इसको मैं ऑयल लगा करके ग्रीस कर रही हूँ। मेरे पास Butter पेपर है तो मैं इसमें Butter पेपर डाल रही हूँ। आपके पास Butter पेपर नहीं है तो आप इसमें Maida छिड़क करके Maida डस्ट कर सकते हैं। Butter पेपर को मैं ऑलरेडी काट करके रखी हूँ, तो इसमें सेट कर देती हूँ। तो ये हमारा टिन रेडी हो गया है।
मैं केक को कढ़ाई में बेक करूँगी तो कढ़ाई के अंदर एक स्टैंड रख लिया है। इसको ढक करके हम हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए छोड़ देंगे। प्रीहीट करना बहुत ज़रूरी है। अब हम केक के बैटर के लिए Butter Milk रेडी करेंगे तो आधा कप दूध में एक छोटी चम्मच White Vinegar डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। ध्यान रखें दूध हमें रूम टेम्परेचर में चाहिए, ना ही गर्म ना ही ठंडा होना चाहिए। Butter Milk रेडी हो गया है। अब हम केक के लिए बैटर बनाएंगे तो कोई भी एक बड़ा वाला बोल ले लेंगे। इसमें डालेंगे एक तिहाई कप पीसी हुई चीनी, साथ में हम डालेंगे एक छोटी चम्मच Baking Powder, आधी छोटी चम्मच Baking Soda. अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच Butter डालेंगे। साथ में मैंने एक चौथाई कप तेल लिया है, उसमें से मैंने एक बड़ा चम्मच तेल निकाल लिया है। क्यों? क्योंकि इसके जगह मैंने एक बड़ा चम्मच Butter ऑलरेडी डाल दिया है। Butter डालने से केक में अच्छी टेस्ट आएगी और तेल डालने से केक में मॉइस्चर बना रहेगा, इसीलिए आप Butter और तेल दोनों ही डालें, आपकी केक बहुत अच्छी बनेगी। अब हम इसमें रेडी किया हुआ Butter Milk डाल देंगे, यानी कि जो दूध में हमने विनेगर मिलाकर रखा था वो मैंने ऐड कर लिया है। इसको हम तब तक फेंटेंगे जब तक कि ये थोड़ी सी स्मूथ हो जाए और फ्लफ़ी हो जाए। चाहे तो आप इसमें एक छोटी चम्मच वेनिला एसेंस या फिर मैंगो एसेंस डाल सकते हैं, लेकिन अभी जो सिचुएशन है इसमें बहुत लोगों के पास एसेंस वगैरह अवेलेबल नहीं है, तो मैं आपको बहुत ही इजी तरीका बता रही हूँ जो हमारे घर में इजीली मिल जाते हैं इंग्रेडिएंट, उसी में मैं केक बनाना आपको सिखा रही हूँ। वैसे भी हम जो mango glaze ले रहे हैं उसमें मैंगो की बहुत अच्छी टेस्ट आएगी, तो हमें कोई एसेंस की ज़रूरत भी नहीं है। तो अब हम ये mango glaze इसमें ऐड करेंगे। ये कप में एक तिहाई कप है, अच्छे से मिला लेंगे। सारे लिक्विड इंग्रेडिएंट को हमने मिला लिया है। अब हम इसमें Maida डालेंगे। आप ये केक को सूजी से भी बना सकते हैं, सेम फॉलो करके, यानी कि सेम स्टेप्स को फॉलो करें। बारीक सूजी ले लें। और मैंने आज Maida से बना रही हूँ केक को, तो 1 कप मैंने Maida लिया है। Maida को हम छान करके लेंगे और अब जब हम इसको मिलाएंगे बहुत हल्के हाथ से मिलाएंगे। ध्यान रखें कि इसमें गुठलियाँ ना पड़े और इसका टेक्सचर स्मूथ हो। ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ी सी दूध और डालें, जैसे कि मैंने अभी और 2 बड़े चम्मच दूध डाल दिया है इसमें। और बस ये टेक्सचर ऐसे हमें चाहिए। ये देखिए हमारा बैटर बन करके तैयार है। टिन को हमने ऑलरेडी ग्रीस कर लिया है। चलिए टिन में बैटर को डाल देते हैं। टिन में बैटर उतना ही डालें, यानी कि हाफ क्वांटिटी में ही बैटर डालें। टिन को पूरा भरकर कभी भी बैटर नहीं डालना चाहिए, ये तो हाफ के हाफ से भी थोड़ा सा कम है। अब हम टिन को थोड़ी सी टैप टैप करेंगे ताकि इसमें से एयर बबल निकल जाए।
अब हम केक टिन को प्रीहीट किए हुए कढ़ाई में डालेंगे। ढक करके इसको लो और मीडियम के बीच में रख करके पहले 30 मिनट बेक होने देंगे, उसके बाद चेक करेंगे। जब तक हमारा केक बेक होता है तब तक हम एक इजी चॉकलेट गनाश रेडी करेंगे, जो कि हमारा केक के गार्निशिंग में यूज़ होगा। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी डार्क कंपाउंड लिया है, इसमें एक बड़ा चम्मच दूध डालेंगे। ये बोल को हम एक गर्म पानी के पैन में रखेंगे, जिससे क्या होगा कि ये चॉकलेट मेल्ट होने लगेगी। आप ये डार्क कंपाउंड के जगह कैडबरी चॉकलेट भी ले सकते हैं। देख सकते हैं चॉकलेट मेल्ट होने लगी है। अब हम ये गर्म पानी के पैन को हटा देंगे, बोल को बाहर निकाल लेंगे। इसमें एक छोटी चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे, क्योंकि डार्क कंपाउंड ले तो डार्क कंपाउंड में बिल्कुल भी स्वीटनेस नहीं होती है। आप अगर कैडबरी लेते तो आपको चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से मिला लेंगे, स्मूथ कर लेंगे। आप अगर ये गनाश नहीं बनाना चाहते तो आप हार्शे चॉकलेट सिरप यूज़ कर सकते हैं। हमारा गनाश रेडी हो गया, इसको हम फ्रीज़ में रखेंगे ताकि ये थोड़ी सी और ठीक हो जाए। 30 मिनट के बाद मैंने चेक किया था तो केक रेडी नहीं था। अभी 35 मिनट हो गए हैं। चलिए इसको चेक करते हैं। टूथपिक डालकर देखें तो टूथपिक में हल्का सा बैटर लगकर आ रहा है, इसका मतलब ये अभी भी रेडी नहीं है। और 5 मिनट इसको बेक करते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। 5 मिनट मैंने और बेक कर लिया है केक को। पूरे 40 मिनट हो गए हैं केक को बेक होते हुए। अभी फिर से टूथपिक डाल करके चेक करेंगे। अभी टूथपिक एकदम क्लीन आ रहा है, इसका मतलब केक बेक होकर रेडी है। चलिए इसको बाहर निकालते हैं। ये केक अभी बहुत गर्म है, थोड़ी देर ठंडा कर लेते हैं केक को, फिर मैं अनमोल्ड करके दिखाती हूँ। चलिए अब हम इसको अनमोल्ड करेंगे। हल्का सा चाकू को घुमाएंगे चारों तरफ। वैसे भी हमने Butter पेपर लिया है तो बहुत ही इजीली अनमोल्ड हो जाता है। और ये Butter पेपर को मैं निकाल कर हटा देती हूँ। अभी भी ये थोड़ी सी गर्म ही है। और ये देखिए कितनी अच्छी केक बनी है। कलर तो बहुत अच्छा आया है और बहुत ही स्मूथ बना है। केक ठंडी हो चुकी है, अब हम इसको गार्निश करेंगे। चाहे तो आप इसको स्लाइसेस में काट करके टी टाइम स्नैक्स के लिए ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। तो हमें ये केक का ऊपर का पतला सा लेयर कट करके निकालना है ताकि ऊपर का लेयर जो है वो प्लेन मिले और इजीली हम इसको गार्निश कर सकें। पहले एक कट लगाएंगे, फिर एक थ्रेड लेंगे, दोनों थ्रेड को इसमें कट में फंसाएंगे और दोनों तरफ से घुमाते हुए लेके आएंगे। एक हाथ में दोनों तरफ के थ्रेड को पकड़ेंगे, दूसरा हाथ केक के ऊपर रख के थ्रेड को खींचेंगे। ऐसे आ, केक के लेयर काटना बहुत ही आसान होता है दोस्तों। और ये देखिए केक में कितनी जाली बनी है, बहुत ही सॉफ्ट है, फ्लफ़ी है, साथ में मॉइस्चर भी है इसमें। ये जो ऊपर का लेयर अगर इतनी सॉफ्ट है तो सोचिए कितनी सॉफ्ट केक बनी है। सेम मेथड से आप वेनिला केक भी बना सकते हैं। बहुत ही इजी है ये केक को बनाना, बिना कोई Condensed Milk के यूज़ किए, बिना अवन के इतनी सॉफ्ट केक बनकर रेडी हुआ है। तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता है। चलिए इसको गार्निश करते हैं। तो इसमें हम हमारा रेडी किया हुआ mango glaze डालेंगे। 2 से 3 चम्मच mango glaze डालें और अच्छे से स्प्रेड करें।
केक गार्निश करने का ये एक इजी तरीका है। स्पैचुला की मदद से थोड़ी सी और फिनिशिंग लुक आ जाए, इसीलिए मैं ऊपर से प्लेन कर रही हूँ इसको। और जो एक्स्ट्रा गिर रहा है साइड से, स्पैचुला को ऐसे घुमाएंगे ताकि जितना केक में ऑब्जर्व होना होगा ग्लेज ऑब्जर्व हो जाएगा और जो एक्स्ट्रा निकलना होगा स्पैचुला में निकल जाएगा। तो अभी बहुत फिनिशिंग लुक दिख रहा है। और जो चॉकलेट गनाश मैंने बनाया था ये मैंने पाइपिंग बैग में ले लिया है। आप चाहे तो दूध की थैली इस्तेमाल कर सकते हैं। और अभी हम ऐसे लाइन खींचेंगे केक के ऊपर। बस अब हम एक टूथपिक लेंगे, एक सीधा लाइन खींचेंगे, फिर एक रिवर्स में लाइन खींचेंगे, फिर सीधा खींचेंगे, फिर रिवर्स में लाइन खींचेंगे और ये हमारा केक गार्निश होके रेडी। कितना इजी था ना? वाह, ये लीजिए दोस्तों, तैयार है mango cake रेडी। बहुत ही इजी था ये केक को बनाना। उम्मीद है आपको भी रेसिपी पसंद आई होगी। ये रेसिपी को ज़रूर घर पर ट्राई करें। और मैं अभी इसको काट करके दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी बनी है, एकदम सॉफ्ट और मॉइस्चर है इसमें। कमेंट करके बताएं रेसिपी कैसी लगी, शेयर कर दीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब करें अगर न्यू है तो चैनल पे, बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।